हेलो, बूर्णिंग अलो फ्यू, हावाद यू, आई होप, अलो फ्यू आर फाइन, आई एम धारा, इन लास्ट वीडियो ओफ यूर ग्लास, फिफ्थ चेप्टर रॉन, अवर नेशनल फ्रोट मेंगो, वी डिस्कॉस दि क्वेस्टन नमबर 18, यानि की हमने लास्ट वीडिय में, क्वेस्टन नमबर 18 तक, डिस्कॉस की है था, आज हम आपकी वर्क बुक में, जो क्वेस्टन नमबर 19 है, वो स्टार्ट करेंगे भी, वो क्वेस्टन नमबर 19 इस, आंसर दो फोलोविंग क्वेस्टन, ओन दो बेजिस ओफ गिवन टेबल बिल, मतलब कि आपको क्या कर आपको जो नीचे टेबल दिया है, वो टेबल पर से आपको जो नीचे, उसके नीचे ट्वेस्टन दिये है, उसके आंसर दिखने है, तो फोर्स्ट क्वेस्टन इस, तो पहले हम टेबल देखते हैं कि टेबल में क्या है टाइप ओफ वहिकल, यानि कि वहिकल के अलग अलग टाइप, तो कौन-कौन से वहिकल है, बुलोग काइट है, टेम्पो और रिक्षो है, ट्रेक्टर है, एंड ट्रॉक है, तो फिर आपको दिया है यहां कि केपेसिटी to carry mangos in one trip, केपेसिटी मतलब क्या कि जो बुलोग काइट है, तो एक trip मतलब कि एक बार वो जाता है, जहां मेंगो को ले जानी है, वहां पहुंचाने के लिए, तो वो एक बार में कितनी मेंगो ले जा सकता है, उसे कहते है उसकी केपेसिटी, तो बुलोग काइट अगर जाएगा 200 किलो, टेमपो या तो रिक्षा जाएगी तो 700 किलो, ट्रेक्टर जाएगा तो 1000, एंट रग तो 6000, और यहां आपको दिया है speed of the vehicle, यानि कि वो विहिकल जो कोई भी है, वो कितनी speed पे चला जाता है, तो आपको पहले यहां बुलोग काट दिया है, तो 5 किलो मेटर तो मतलब क्या है, पर अवर, मतलब की एक घंटे में जो बुलोग काट अगर मेंगो लेकर जाएगा, तो एक घंटे में वो कहां तक पहुँचा होगा, 5 किलो मेटर तक, तो अलग अलग भी कल्स की, अलग अलग आपको यहां speed जो है, वो दिया है, तो first question है, कि how much mangos will a block काट carry in three trips, मतलब क्या होता है, कि मेंगो ले जानी, कि कोन ले जाता है, बुलोग काट, तो carry in three trips, मतलब कि, वो बुलोग काट जो है, वो, three trips, मतलब तीन बार जाएगा, तो कितनी मेंगो ले जाएगा, तो आपको यहां दिया है, कि अगर एक बार one trip, मतलब एक बार बुलोग यहां क्या जाएगा cross multiplication तो मैंने सिखाया cross multiplication जो आपको find करना है वो बाद में लिखना है तो आपको क्या find करना है mangoes और दूसरा क्या है कि trips तो यहां हम क्या लिखेंगे कि drips and mangoes okay तो trips तो क्या करना है one trips यहां दीखा है one trip तो यह one trip और कितनी mango 200 kilo कितनी mango 200 तो one trip में 200 kilo तो आपको यहां कितना find करना है three trips तो यहां क्या लिखेंगे three trips में how much तो cross multiplication कैसे करेंगे equal to यह दोनों का क्या करेंगे multiplication 200 multiply three और यह one है तो डिनोगी नेटर में one लिखने की ज़रूरत नहीं one के अलावा कोई भी number होता तो हम लिखेंगे तो three two is a six और zero का zero तो क्या answer यह हमारा six hundred kilo मतलब कि एक बार जाएगा तो 200 kilo दूसरी बार जाएगा तो दूसरा दो two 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 hundred plus two hundred four hundred और तीसरी बार जाएगा तो six hundred kilo ओके फिर question number two how much mangoes will tractor carry in five trips मतलब कि अगर tractor जाएगा तो कितनी trips है five trips आपको क्या यहां find करना है कि अगर five times tractor जाएगा mango को लेकर तो वो कितनी mangoes ले जा सकता है तो आपको क्या find करना है यहां भी mangoes और दूसरा कि आपके पास trips तो यहां भी same trips and mangoes तो trips को यहां दी ही कि one trip में कितनी ले जाता है ट्रेक्टर 1000 kilo तो कैसे लिखूंगी one trip में कितनी ले जाता है 1000 kilo तो आपको कितना find कितनी trips की five करनी है five तो five trip की कितनी तो यहां यह दोनों का cross multiplication तो 5 multiply by 1000 आप 1000 पहले लिखो 5 बाद में लिखो या तो 5 पहले लिखो 1000 बाद में लिखो कोई difference नहीं है तो equals to 5 बंजा 5 और 1, 2, 3, 0 1, 2 and 3, 0 और क्या है किलो में है तो यहां लिखेंगे हम 5000 किलो फिर next what distance distance, will और टेंपो रिक्षो ट्रावेल इन 4 अवर्स मतलब कि अब तक आप mango फाइंड करते थे अब क्या करना है आपको distance फाइंड करना है किसका टेंपो रिक्षो का क्या फाइंड करना है distance और आपके पास दूसरा क्या है 4 अवर्स है तो पहले hours और क्या फाइंड करना है हमें distance तो यहां दिया है पार अवर यहां आपको दिया है पार अवर पार अवर मतलब की एक घंटा क्या होता है पर अवर मतलब एक गंटा तो टेम्पोरिक्षो जो है वो एक गंटे में कितने किलोमेटर जाते है फिफ्टीन तो आपको दिया है फोर गंटे में वो कितना है डिस्टेंस तो क्या पर अवर मतलब एक गंटे में वो कितने किलोमेटर तक जा सकता है फिफ्टीन त तो यह दुनों का क्या करेंगे हम अगेइन, क्रोस, मल्टिप्लिकेशन इक्वल टू 15, किसके साथ मल्टिप्लिकेशन करेंगे, यहां आपको युनीट जो है वो कमपलसरी लिखना है, तो क्या बतना आपका हाफ मार्क कट हो जाएगा, तो क्या आंसर आया हमारा 16 किलो मेटर, अगर टेमपो रिक्षो फॉर अवस्तब को जाएगा, तो कितना डिस्टन्स कवर कर लेगा, 60 किलो मेटर, नेक्स्ट है, फॉर्थ, वट डिस्टन्स विल और ट्रॉक को ट्रावेल इन टू ओवर्स, मतलब की ट्रॉक, ट्रॉक का फाइंड करना है, कितने घंटे का, दो घंटे का, आपको यहां दिया है, एक घंटे में, ट्रॉक कितना डिस्टन्स कवर करता है, 45 क्या फाइंड करन किस तंस तो एक घंटे में कितना कवर करता है 45 कितना 45 किलोमेटर आपको कितने घंटे का फाइंड करना है दो तो टू ओवर्स में